आज मैं हलवाई स्टाइल समोसा बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ, जिनको आपके साथ मैं शेयर करूँगी। हलवाई लोग कैसे समोसा बनाते हैं, सारी एक एक बातें आपको बताऊँगी। तो इसके लिए आप video को पूरा ध्यान से देखें बिना स्किप किए हुए, और आप भी घर पर इसी तरह से जैसे बाहर हलवाई लोग समोसा बनाते हैं उस तरह से बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये हमने सारे समोसे इस तरह से बनाकर रखे हैं, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही tasty समोसा बनकर तैयार हुए हैं। इनको हम तीखी तीखी हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत tasty लगते हैं, और मीठी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, या फिर आप इस तरह से इनको हरी चटनी और मीठी चटनी दोनों डालकर ऊपर से थोड़ा दही डालकर भी सर्व कर सकते हैं। ये भी बहुत ही स्वादिष्ट खाने में लगेंगे, तो आप इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं। तो नमस्कार, मैं kokovedi आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। recipe को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। ये हमने चार आलू लिए हैं जिनको उबाल कर छील लिया है और अब इनको हमें मोटा-मोटा मैश करना है। इनको हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है क्योंकि समोसे में बहुत ज़्यादा बारीक आलू नहीं अच्छे लगते हैं। तो हमें इस तरह से बस रफली इनको मैश कर लेना है। इसके बाद हम चलते हैं गैस की तरफ। ये हमने पैन में थोड़ा सा तेल डाला हुआ है, उसमें हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है। इसको हम हल्का सा भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें हम अपने जो मैश किए हुए आलू थे उनको डाल देंगे और डालने के बाद अब हम अपने समोसे की Stuffing तैयार कर लेंगे। इसमें हमने आधा चम्मच नमक डाल दिया है, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, दो छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे और दो छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। सारे मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ये हमने हर बारीक कटी हुई हरी मिर्च और आधा कप बॉईल किए हुए मटर डाल दिए हैं। मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा चटपटा तीखा खाना है तो आप मिर्ची बढ़ा सकते हैं और कम खाना है तो कम भी कर सकते हैं। अब इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे। ये आलू हमारे अच्छे से भून चुके हैं और हमारे समोसे की Stuffing बनकर तैयार हो चुकी है। हमें समोसे की Stuffing बनाने के लिए आलू को जितना भी इनका मॉइस्चर है सारा अच्छे से ख़त्म कर देना है, तब तक भूनना है जब तक इसमें मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। अब हम आलू को साइड में रख देते हैं। ये एक बाउल में हमने दो कटोरी मैदा डाला है। अब हम समोसे का डो बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये मैदा डालने के बाद हमने इसमें आधा चम्मच नमक डाला है और एक छोटी चम्मच हमने अजवाइन, जिसको हम अच्छे से मसल कर डालेंगे, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है।
और दो कटोरी हमने मैदा लिया है तो इसमें हम चार चम्मच तेल डालेंगे, जो कि समोसे के डो के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इससे हमारा समोसा बिल्कुल खस्ता बनकर तैयार होगा। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद हम इसको एक बार इस तरह से बांध के देख लेते हैं कि हमारा आटा अच्छे से बंध रहा है या नहीं। हमारा आटा बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सख्त डो तैयार कर लेंगे। हमें इसके डो को गीला नहीं रखना है। अगर हम इसको गीला कर देंगे, ये ज़्यादा गीला हो जाएगा तो इसमें हमें दिक्कत आएगी बेलने में भी और हमारे समोसे में जो उसकी पापड़ी होती है उसमें बबल्स पड़ जाएंगे। इसलिए हमें इसका जो डो तैयार करना है और बिल्कुल सख्त डो बनाकर तैयार करना है। सख्त डो बनाने से हम अच्छे से समोसों को बेल भी पाएंगे और हमारे समोसे बिल्कुल हलवाइयों जैसे परफेक्ट बनकर तैयार होंगे। अगर आपको हमारी यह recipe पसंद आ रही हो तो प्लीज़ video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर भी करें। ये आटा हमारा अच्छे से लग कर तैयार हो गया। इसको 20 मिनट के लिए हमने ढक कर रख दिया था। अब इसको हम थोड़ा सा और मसल लेते हैं और इसके बाद हम इसकी लोइयां तोड़ लेंगे और इसकी हम रोटी बेल लेंगे। अभी तक हमने आपको जो जो टिप्स दिए हैं उन पे आप विशेष ध्यान दें तो आप बिल्कुल हलवाइयों जैसे परफेक्ट समोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। टिप्स नंबर एक, आलू को ज़्यादा बारीक नहीं करना है। टिप्स नंबर दो, आलू अच्छे से भून कर तैयार करने हैं, उनमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। टिप्स नंबर तीन, मोयन की माप का विशेष ध्यान देना है। और टिप्स नंबर चार, आटे को सख्त गूंद कर तैयार करना है। अब आगे देखते हैं, अभी आगे आपको हम और कौन सी टिप्स देते हैं इसका भी आप ख्याल रखिएगा और video को पूरा ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, नहीं तो आपके समोसे बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार नहीं होंगे। ये देखिए, हमने ये एक रोटी बेल ली है। हमें बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखनी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतली करनी है। इसको हमें रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रखना है। बहुत ज़्यादा अगर इसको हम पतला बेल देंगे तो इसमें सेकते समय बबल्स पड़ जाएंगे और हमारे समोसे देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे और खाने में भी नहीं अच्छे लगेंगे। इसलिए हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और बहुत मोटा भी नहीं बेलना है। किनारों पे हम थोड़ा-थोड़ा पानी लगा देंगे जिससे कि हमारे समोसे अच्छे से चिपक जाएं और तलते वक्त इनसे आलू बिल्कुल भी बाहर ना निकले। ये देखिए, इस तरह से हम कोन बना लेते हैं और कोन बनाने के बाद इसमें अब हम Stuffing को भर देंगे। ये जो हमने आलू तैयार करके रखे थे, हाँ एक और बात का भी ध्यान देना है, इसमें आपको गरम-गरम आलू नहीं भरने हैं। आलू को थोड़ा ठंडा हो जाने देंगे तभी भरेंगे, नहीं तो गरम-गरम आलू भरने से हमारे समोसे बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट से हो जाएँगे तो वो भी अच्छे से नहीं तल पाएँगे। इस तरह से हमने इसके किनारों को दबा दिया है और थोड़ा सा प्लेट डालते हुए हमने इसको तैयार कर लिया है। हमें इसी तरह से सारे समोसे बनाकर तैयार करने हैं। समोसा हमारे india का बहुत ही फेमस snacks है। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जिसने कभी समोसा ना खाया हो। ज़्यादातर सभी लोगों ने समोसा खाया ही होगा। और आप में से किस किस ने समोसा नहीं खाया है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर नहीं खाया है तो एक बार इस तरह से समोसा आप घर पर बनाकर ज़रूर खाएँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। और इस recipe को ट्राई ज़रूर करना। एक बार अगर आपने घर में बनाकर इस तरह से समोसा खा लिया तो आप बार-बार इस तरह से समोसा घर में बनाकर खाना पसंद करेंगे। ये देखिए हमारा दूसरा समोसा भी बनकर तैयार हो चुका है। हमारे सारे समोसे इसी तरह बनकर तैयार हो चुके हैं और इनको हमने 10-15 मिनट के लिए इसी तरह रख दिया था। इधर हमने गैस में कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल गरम हो चुका है। हमें इनको मीडियम फ्लेम पे तलना है, ज़्यादा तेज़ आंच में नहीं डालना है। अगर हमने इनको तेज़ आंच में डाल दिया तो हमारे समोसों में बबल्स आ जाएंगे और फिर हमारे समोसे ना ही खाने में अच्छे लगेंगे और ना ही देखने में अच्छे लगेंगे। इसलिए हमें इस बात का भी विशेष ध्यान देना है। ये भी हमारी तरफ से एक विशेष टिप्स है कि आप समोसों को हमेशा मीडियम फ्लेम पे तलें, कभी भी हाई फ्लेम पे हमें समोसों को नहीं तलना है। मीडियम फ्लेम पे तलने से हमारे समोसों में कभी भी बबल्स नहीं पड़ेंगे और बिल्कुल खस्ता समोसे हमारे बाज़ार वाले बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए अब एक तरफ से थोड़े-थोड़े सिक चुके हैं तो हमने इनको पलटाना शुरू कर दिया है और ये हमारे कितने अच्छे समोसे सिक रहे हैं। इनको हम थोड़ा सा और सेकेंगे जिससे कि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं और इनका कलर भी अच्छे से आ जाए। अगर आपने कभी भी घर पर समोसा नहीं बनाया है तो एक बार इस तरह से समोसा ज़रूर बनाकर खाएं, आपको बेहद स्वादिष्ट लगेंगे और फिर आप हमेशा बाज़ार के समोसे खाना भूल जाएंगे और घर पर ही हमेशा समोसे बनाकर खाएंगे। ये हमारे समोसों में देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है और ये सिक कर बिल्कुल तैयार भी हो चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और निकालने के बाद जो हमारे बचे हुए समोसे हैं उनको भी तल कर तैयार कर लेंगे।
अगर आपको हमारी यह recipe थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर भी करिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक हमेशा पहुंचती रहे और मैं आपको इसी तरह से आसान आसान सी tasty tasty सी recipe हमेशा बताती रहूँ और आप उन recipe को हमेशा ट्राई करते रहें। ये देखिए हमने प्लेट में समोसे निकाल लिए हैं और दूसरी बैच के भी हमने इस तरह से तल कर निकाल लिए हैं। आप भी इस recipe को खट्टी मीठी चटपटी चटनी के साथ बनाकर एंजॉय करें और फिर मिलेंगे एक और नई recipe के साथ। तब तक के लिए फिर मिलेंगे। Bye bye.